Hello Dosto, स्वागत है एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। मेरे पास है Infinix Smart 8 HD और आज के इसमें इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। इस फोन में जो हमें आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉइड 13 देखने को मिलता है, साथ साथ यहाँ पर इनका खुद का कस्टम स्किन दिया गया है XOS 13.0.0, जहां पर जो है कुछ फीचर्स है जिनके बारे में मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, जिससे आपको पता जाएगा इस फोन में क्या-क्या फीचर दिया गया और आप इस फोन को अच्छे तरीके से यूज कर पाएंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. सबसे पहले फीचर की बात करें तो इस फोन में आपको मैजिक रिंग का फीचर देखने को मिलता है। बेसिकली चार्जिंग के दौरान, फेस अनलॉक के दौरान आपको नॉच में जो है इस तरह का पॉपअप देखने को मिलेगा। इसे आप जनरली एनेबल कर सकते हैं या फिर डिसेबल भी कर सकते हैं। इनेबल बाय डिफॉल्ट रहता है। अगर आप जो है डिसेबल करना चाहते हैं तो सिंपल है, आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स पे, स्क्रॉल डाउन करके सीधा नीचे आपको स्पेशल फंक्शन के ऑप्शन पे आना है और यहाँ पर आपको मैजिक रिंग का जो है फीचर देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आप देख पाएंगे face unlock, background call, charging animation, ये सब एनिमेशन जो है आपको देखने को मिलेगा आपके जो है इस नॉच पे। तो आप यहाँ से इसको एनेबल कर सकते हैं। और इवन यहाँ पर जो आप रैम को एक्सटेंड कर सकते हैं, जनरली तीन जीबी का रैम मिलता है, तो मेमोरी फीचर में जाकर आप यहाँ पर जो है रैम एक्सटेंड कर सकते हैं। थ्री प्लस वन है, आप यहाँ पर चाहे तो आप जो है तीन जीबी और एक्स्ट्रा कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पर जो है मॉडिफाई एंड रीस्टार्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है three plus three total six GB का रैम हो जाएगा। ये इंटरनल स्टोरेज से जो है थोड़ा सा मेमोरी धार लेता है, मतलब यहाँ पर जो मेमोरी बोरो करता है sixty four G B internal storage से, और यहाँ पर रैम को जो है एक्सटेंड कर देता है, जिससे आपका जो फास्ट हो जाता है ऑपरेटिंग वगैरह। नेक्स्ट फीचर बात करें तो इस फोन में आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर अवेलेबल है और ये आप कैसे कर सकते हैं, आपको जो है कंट्रोल सेंटर को नीचे करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है, एडिट शॉर्टकट पे क्लिक करना है और आप देखिएगा यहाँ पर जो है आपको स्क्रीन रिकॉर्ड वाला ऑप्शन मिल जाएगा। इसको बस आपको ड्रैग करके ऊपर की तरफ ले लेना है और यहाँ पर जो है आप इसको ऐड कर लीजिएगा। जैसे आप ऐड कीजिएगा यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। साथ साथ आप कुछ शॉर्टकट वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो है क्यूआर कोड स्कैन हो गया और ब्राइटनेस वगैरह हो गया, स्क्रीन शॉट हो गया और साथ साथ यहाँ पर do not disturb वगैरह, screen cast, ultra power saving mode, calculator, focus, यहाँ पर जो है स्टोरेज वगैरह और वन हैंड मोड, ये सब जो है आप शॉर्टकट वगैरह जो है डिवाइस कंट्रोल, ये सब शॉर्टकट में आप जो है ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर जो है शॉर्टकट का मजा उठा सकते हैं। इवन यहाँ पर जो है फ्लैश लाइट वगैरह ऑन करना है तो आप यहाँ पर जो है तीन ऑप्शन मिल जाता है, एक जो है बैक फ्लैश, फ्रंट फ्लैश या फिर 360। 360 में क्या होता है, फ्रंट फ्लैश और रियर फ्लैश दोनों यहाँ पर एनेबल हो जाता है। बेसिकली आप कहीं पर भी घूमने गए जहाँ पर जो है काफी अंधेरा है तो आप इस फ्लैश लाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि काफी बढ़िया है, यहाँ पर जो है ऑप्शन मिल जाता है। बाकी यहाँ पर जो है और भी बहुत सारे फीचर है, जैसे कि डिस्प्ले वगैरह में कस्टमाइज वगैरह और थीम वगैरह लगाना, आपको डबल फिंगर से कुछ इस तरीके से करना है। और नीचे देखिएगा आपको वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएगा, विजिट्स देखने को मिलेगा, थीम देखने को मिलेगा। वॉलपेपर में जाकर सिंपली वॉलपेपर लगा सकते हैं। विजिट सेक्शन में जाएगा तो यहाँ पर आपको काफी सारे जो है एंड्रॉइड 13 वाले विजिट्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि होम स्क्रीन में शॉर्टकट लगाने का काम में आता है। उसके बाद देखने को मिल जाता है एक्स थीम, जहाँ पर जो है आपको नॉर्मल जो है दो थीम दिया गया है, बट अगर आप इस सर्च वाले आइकॉन पे क्लिक कीजिएगा तो ये रिडायरेक्ट कर देता है आपको थीम एप्लीकेशन में, और थीम एप्लीकेशन में आपको काफ़ी सारे फ्री थीम्स देखने को मिलेंगे जिन्हें आप जो है डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। वॉलपेपर दिया गया है, यहाँ पर काफ़ी सारे आपको फ्री वॉलपेपर्स भी देखने को मिल जाएंगे। वीकली क्या क्या आता है वो आप देख पाएंगे। इवन यहाँ पर थ्री लाइन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है डीआईवाई वगैरह भी आप ट्राई कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग जो है थीम वगैरह बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर जो है बजट फोन होने की वजह से इसमें जो है टेक्स्ट चेंज करने का फीचर नहीं है, जो कि मुझे देख कर लगा जो मिसिंग है, तो मिसिंग है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर ये बजट फोन है। नेक्स्ट सेटिंग्स में आ जाते हैं। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है, जैसे कि अपीयरेंस में जाइएगा तो यहाँ पर आइकॉन साइज को आप कम ज़्यादा कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है पेज इफेक्ट को, यानी कि यहाँ पर क्यूब इफेक्ट मैं दिखाता हूँ, क्यूब मैंने कर दिया है। अब आप देखिएगा तो इस तरीके से क्यूब और इस तरीके से स्लाइड करने पर जो है इफेक्ट जो होता है वो इफेक्ट आप कर पाइएगा। उसका डेस्कटॉप ग्रिल, यहाँ पर जो है आपको कुछ इस तरीके से एप्लीकेशन चार छः रहता है ना, तो आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, पाँच छः कर सकते हैं। और वही सेम आपको फोल्डर का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। कलर वगैरह यहाँ पर जो है कस्टमाइज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अगर आपको रेड करना है तो ये देखिए यहाँ पर जो है सारे कलर्स जो है रेड हो गए हैं और आप अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर कलर चूज कर पाएगा। और अगर आपको जो है नॉर्मल रखना है तो ऑटो कर दीजिएगा। उसके बाद वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल है। बेसिकली अगर आप ऐप ड्रॉअर को ओपन करते हैं तो ये देखिए ये जो है वर्टिकल आता है। आपको हॉरिजॉन्टल चाहिए तो आप सिंपली यहाँ पर आकर आप इसको हॉरिजॉन्टल कर दीजिएगा और अब आप देखिएगा ऐप ड्रॉयर यहाँ पर हॉरिजॉन्टल आपका हो गया है। तो कुछ इस तरीके से आप जो है हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल वगैरह कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर जेस्चर्स है। जेस्चर्स में आपको काफ़ी सारे जेस्चर्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि सिंगल फिंगर से अप करने पर जो है आपका ऑल ऐप आ जाता है और यहाँ पर क्विक सर्च आता है जिसमें आप मैं नोटिफिकेशन बार में जो है कर देता हूँ एक बार जो है करने पर। टू फिंगर से आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जो है टू फिंगर अप डाउन से पिंच करने पर, पिंच आउट करने पर, तो ये अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने जो है नोटिफिकेशन पैनल दिया है, तो देखिए नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पर आ जाता है। तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जेस्चर्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। नंबर बैजेस बेसिकली यहाँ पर जो है ऐप वगैरह में जो भी नोटिफिकेशन आता है तो इस तरीके से बैज आता है, आप चाहे तो यहाँ से डिसेबल कर पाइएगा। उसके बाद देखने को मिल जाता है अदर्स। अदर्स में कुछ खास नहीं है, यहाँ पर पिन आइकॉन्स टू स्क्रीन है। बेसिकली यहाँ पर जो है अगर आइकॉन इधर उधर है तो आप सिंपली इसको एनेबल कर दीजिएगा तो ऑटोमेटिकली ये आइकॉन्स जो है अरेंजमेंट हो जाएंगे। यहाँ पर जो भी आइकॉन है देखिए ऑटोमेटिकली अरेंजमेंट हो गए, जबकि इधर उधर था। तो ये बेसिकली जो है आपका साइज वाइज कर देता है, ये कर देता है। बाकी यहाँ पर ऑटो अरेंजमेंट और फोल्डर स्क्रॉल ये सब देखने को मिलता है। डेस्कटॉप फोल्डर यहाँ पर दिया गया है, तो बेसिकली यहाँ पर जो है फोल्डर आ जाता है। ये देखिए यहाँ पर जो एक फोल्डर आ गया, रिसेंट टैब जो भी आपने यूज किया होगा, तो ये इस तरीके का डेस्कटॉप एक फोल्डर बना देता है। अगर आप इसे इनेबल करते हैं, डिसेबल कीजिएगा तो ये ऑटोमेटिकली हट जाएगा। देखिए हट चुका है।
उसके बाद सर्च सेटिंग है, अनहाइड रिसेंट ऐप वगैरह, यहाँ पर जो है हाइड ऐप का कोई भी फीचर वगैरह नहीं दिया गया अनफॉर्चुनेटली। तो ये आपको जो है डेस्कटॉप सेटिंग्स वगैरह में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो है चलते हैं इसके सेटिंग्स ऑप्शन में और यहाँ पर काफ़ी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सभी ऑप्शन को एक एक करके चेक करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर my phone है। My phone में आपको जो है फ़ोन के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा और यहाँ से भी आप जो है रैम को एक्सटेंड कर सकते हैं। रैम पे क्लिक करके यहाँ पर जो आप एक्सटेंड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वहाँ नहीं जाने की जरूरत है। बाकी सिक्सटी फोर जी बी यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज है, थर्टीन मेगापिक्सल डुअल कैमरा ये सब देखने को मिलता है। सिम कार्ड मोबाइल नेटवर्क से रिलेटेड यहाँ पर जो आप अपने कस्टमाइज कर सकते हैं। WiFi, Bluetooth, hotspot, more connection ये सब जो है आपको देखने को मिलेगा। जहाँ पर जो है आपको ओटीजी कनेक्शन जो है एनेबल करने का ऑप्शन मिल जाता है। ये फोन जो है ओटीजी को सपोर्ट करता है। ओटीजी के जरिए यहाँ पर आप कीबोर्ड, माउस और साथ साथ यहाँ पर जो है पेन ड्राइव को कनेक्ट कर पाइएगा। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पर जो है आपको और भी बहुत सारे पर्सनलाइजेशन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो है माई थीम वगैरह ये सब मैंने आपको दिखाई दिया था। उसके बाद यहाँ पर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप डार्क थीम कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग शेड्यूल लगा सकते हैं, ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, ऑटो ब्राइटनेस को एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, कीप स्क्रीन ऑन कर सकते हैं, यहाँ पर जो है टाइमर लगा सकते हैं कितना देर में आपका स्क्रीन ऑफ हो। उसके बाद स्क्रीन रिफ्रेश रेट को चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर जो है आपको नाइन्टी हर्ट्ज, सिक्सटी हर्ट्ज दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, या फिर ऑटो स्विच आप करके रख सकते हैं। जनरली सिक्सटी हर्ट्ज करने से आपका बैटरी थोड़ा जो है सेव होगा। आई केयर का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर जो है ब्राउनिश सा हो जाता है, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर शेड्यूल लगा सकते हैं। बेसिकली ये तब काम आता है जब आप किसी वेबसाइट वगैरह में रीडिंग वगैरह कर रहे हैं, क्योंकि वेबसाइट में जो है डार्क थीम सपोर्ट नहीं करेगा। फ्रंट साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं, ऑटो रोटेट है, लॉक स्क्रीन यहाँ पर जो है देखने को मिल जाता है। लॉक स्क्रीन में बेसिकली आप नोटिफिकेशन वगैरह शो करना चाहते हैं, नहीं यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन में टेक्स्ट वगैरह डालना चाहते हैं जिससे आपका फ़ोन वगैरह गुम जाए तो कोई भी आपको जो है कॉन्टैक्ट कर पाए। और लॉक स्क्रीन ओवरले ये आपको देखने को मिलता है। आगे स्टेटस बार है, स्टेटस बार में यहाँ पर जो है आपको network speed, battery percentage, notification icon ये तीनों दिया गया है। आप चाहते हैं यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं, बाय डिफॉल्ट ये एनेबल रहता है। साउंड एंड वाइब्रेशन की बात करें तो यहाँ पर जो है साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड आप कस्टमाइज वगैरह कर सकते हैं, हैप्टिक फीडबैक वगैरह, रिंगटोन वगैरह यहाँ पर इंक्रीज इन रिंगटोन इसको कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर कॉल के जो है वाइब्रेशन वगैरह चाहिए नहीं चाहिए, एडवांस ऑप्शन में जाकर आप और भी चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। Do not disturb का ऑप्शन है, ये मेरा फेवरेट ऑप्शन है, ये मैं जो है हमेशा एनेबल करके रखता हूँ, क्योंकि जनरली हम सभी जो है फ़ोन को साइलेंट करके अनसाइलेंट करना भूल जाते हैं और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉल मिस हो जाता है। और रात को जब भी हम फ़ोन साइलेंट करके जो है सोते हैं तो कभी मम्मी या फिर पापा या फिर कोई ऐसे पर्सन का कॉल आता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो, तो जनरली आप do not disturb पे ये सब पर्सन को जो है अलाउ दे सकते हैं और यहाँ पर वो सारे पर्सन जो है आपको कॉल करेंगे तो do not disturb होने के बावजूद उनका कॉल आएगा और बाकी कोई अननोन पर्सन कॉल करेगा तो उनका कॉल नहीं आएगा। तो ये do not disturb का एक फ़ायदा है और यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग शेड्यूल भी लगा सकते हैं और ऐप के भी कुछ नोटिफिकेशन वगैरह को अगर आप इनेबल रखना चाहते हैं तो वो भी आप कर पाइएगा। तो ये मेरा फेवरेट ऑप्शन है, मैं हमेशा जो है करके रखता हूँ।
नेक्स्ट यहाँ पर नोटिफिकेशन सेंटर दिया गया। बेसिकली यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन में आप नोटिफिकेशन वगैरह को यहाँ पर डिस्प्ले करना चाहते हैं वो सब देखने को मिल जाता है। बर्न है, मोर सेटिंग्स में जाइएगा तो यहाँ पर जो है आइकॉन बार, बेसिकली आप लॉक स्क्रीन में जो है इस चीज़ को या फिर नोटिफिकेशन पैनल को इसको नीचे नहीं लाना चाहते हैं तो यहाँ पर आकर आप जो है इसको स्वाइप डाउन को डिसेबल कर दीजिएगा। ये मैंने डिसेबल कर दिया। अब अगर मैं दिखाऊं तो ये देखिए यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन सेंटर या फिर नोटिफिकेशन बार जो है हमारा नहीं आ रहा है। तो सिंपली आपको जो है स्वाइप डाउन नोटिफिकेशन को क्लिक करके इन दोनों को डिसेबल कर देना है और यहाँ पर नोटिफिकेशन आइकॉन स्टेटस बार भी, भी, भी देखने को नहीं मिलेगा। बेसिकली स्टेटस बार में लॉक जब रहेगा तो नोटिफिकेशन आइकॉन देखने को नहीं मिलेगा। बाकी यहाँ पर जो है ऐप वगैरह के नोटिफिकेशन वगैरह को यहाँ से आप एडजस्ट कर पाएंगे। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, यहाँ पर आप जो है फिंगरप्रिंट पासवर्ड वगैरह लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर अगर पासवर्ड देकर दो से तीन फिंगरप्रिंट आप लगा सकते हैं। और अगर आपका फिंगरप्रिंट से डायरेक्ट अनलॉक नहीं हो रहा है तो यहाँ पर जो है अनलॉक स्क्रीन इसको डायरेक्ट कर दीजिएगा तो डायरेक्ट यहाँ पर जो है आपका होने लगेगा। बाकी यहाँ पर जो है आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। उसके बाद फेस अनलॉक वगैरह लगाना है तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। पासवर्ड वगैरह चेंज करना है यहाँ से आप देख पाएंगे। प्राइवेसी है, स्टोरेज वगैरह, यहाँ पर स्टोरेज आपका क्या है क्या नहीं है वो देखने को मिल जाता है। ऐप मैनेजमेंट है, आप अपने अकॉर्डिंग ऐप को मैनेज कर सकते हैं। ऐप लिस्ट यहाँ पर दिया गया है। अगर आप किसी भी एप्लीकेशन का क्लियर डेटा क्लियर कैसे करना चाहते हैं तो ऐप लिस्ट में आकर ऐप को सिलेक्ट करके यहाँ पर स्टोरेज कैसे करके क्लियर डेटा और क्लियर कैसे आप कर पाइएगा। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल जाता है परमिशन वगैरह, स्पेशल ऐप एक्सेस वगैरह, ये सब देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले ओवरले ऐप अदर, तो ये सब कुछ खास काम का नहीं है। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है लोकेशन। लोकेशन तो आपका नॉर्मल आप इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। पावर मैराथन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर अल्ट्रा पावर सेविंग मोड दिया गया है, आप चाहें तो इसको इनेबल कर सकते हैं। इसको इनेबल करते ही यहाँ पर जो है आपका अल्ट्रा पावर सेविंग मोड में चल जाता है। बेसिकली कभी कभार जो है हमारा फ़ोन जो है सिर्फ फाइव परसेंट या फिर टेन परसेंट बैटरी में होता है और कहीं हम घूमने जाते हैं तो, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ आप कॉल कर पाइएगा और यहाँ पर डेटा या फिर वाईफाई को यूज़ कर पाइएगा, इसके अलावा कुछ नहीं। और आप चाहें तो अदर एप्लीकेशन को भी आप इंक्लूड कर पाइएगा। तो ये बेसिकली जो है आपका मैराथन में जो है डेटा पावर सेविंग मोड दिया गया। डिजिटल पैरामीटर कर दो, बेसिकली आपने जो है सारा दिन में फ़ोन को कितना यूज़ किया कितना नहीं वो देखने को मिल जाता है, ये आपको देखने को मिलता है। उसके बाद स्पेशल फंक्शन मैंने दिखाई दिया था, यूज़र अकाउंट, ये मेरे अकाउंट से रिलेटेड जानकारी है, आपके अकाउंट जो भी आपने लॉगिन किया होगा उससे रिलेटेड जानकारी देखने को। सेफ्टी इमरजेंसी है, गूगल में आइएगा तो यहाँ पर जो है गूगल का आपका अकाउंट देखने को मिलेगा। सिस्टम में आएगा, सिस्टम में आप यहाँ पर लैंग्वेज वगैरह को चेंज कर सकते हैं, साथ साथ यहाँ पर डेट एंड टाइम को आप अपने अकॉर्डिंग जो है सेट कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट रखना है तो वो आप कर सकते हैं। सिस्टम नेविगेशन, यहाँ पर जो है नेविगेशन बटन में अगर आपको जेस्चर्स चाहिए तो सिंपली आप यहाँ पर जेस्चर्स को सिलेक्ट करके जेस्चर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ पर जेस्चर का ट्यूटोरियल भी ले सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको ट्यूटोरियल भी मिल जाता है। और मोर सेटिंग्स में जाइएगा तो मोर सेटिंग्स के अकॉर्डिंग आपको जैसे इसको हाई रखना है, लो रखना है, वो आप जो है यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर पाइएगा। मुझे जो नेविगेशन बार काफ़ी ज़्यादा पसंद है और नेविगेशन बार के नोट मोर सेटिंग्स में जाता हूँ तो इसको लेफ्ट राइट आप जो है अपने अकॉर्डिंग कर पाइएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो है आपको फ़ोन रीसेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, शेड्यूल पावर ऑन ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। काफ़ी लोग शेड्यूल पावर ऑन ऑफ करते हैं। फ़ोन रीसेट में जाइएगा तो यहाँ पर आप जो है अपने फ़ोन के सारे डेटा को इरेज कर पाइएगा। बाकी यहाँ पर जो है कुछ खास आपको फीचर्स वगैरह देखने को नहीं मिलता है। फ़ोन मास्टर में अगर आ जाते हैं, ये एप्लीकेशन है, यहाँ पर आप चाहें तो बूस्ट वगैरह कर सकते हैं, फ़ोन को जंक फाइन क्लीन कर सकते हैं, ऐप क्लीन कर सकते हैं और यहाँ पर वायरस वगैरह चेक कर सकते हैं। ये सब आपको यहाँ पर जनरली देखने को मिलता है। और बाकी यहाँ पर जो है कुछ गिने चुने एप्लीकेशन आपको जो है देखने को मिलते हैं, जो कि है आपका केयर का। बेसिकली ये जो है इन्फिनिक्स सर्विस सेंटर के बारे में जो है आपको इन्फॉर्मेशन देता है। कैलकुलेटर यहाँ पर दिया गया है, क्लॉक दिया गया है, स्क्रीन रिकॉर्ड आप यहाँ पर कर पाएंगे, नोटपैड देखने को मिल जाता है। डायलर पे आप जाकर जो है डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको डायरेक्ट कॉल का और साथ साथ यहाँ पर जो आपको कॉल रिकॉर्डिंग का भी फीचर देखने को मिल जाता है। डायरेक्ट आप यहाँ पर कॉल रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। आप अगर कॉल करते हैं सामने वाले को अनाउंसमेंट नहीं होगा, तो ये काफ़ी जो है सेफ्टी दिया गया है। एफएम रेडियो भी यहाँ पर मिल जाता है, एक्सथीम एप्लीकेशन जो कि मैंने आपको दिखाया था। तो बस यही जो है आपको इस फ़ोन में जो है फीचर देखने को मिलता है। सस्ता फ़ोन है तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा फीचर नहीं है, जैसे कि ऐप हाइड हो गया, ऐप लॉक हो गया, ये सब जो है आपको अलग से इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो प्राइस कम होने की वजह से यहाँ पर फीचर को भी कट आउट कर दिया गया है। सो फ्रेंड्स, होपफुली आपको Infinix Smart 8 HD का फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ साथ चैनल पे नए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कीजिए, जिससे जब भी मैं कोई नया अपडेट का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। बाकी इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। बाकी मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में एक और नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।